हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही होगी। तो जैसे कि आप यहाँ पर ये पेपर देख रहे हैं, JSSC संयुक्त स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता प्रारंभिक परीक्षा, डेट भी आप देख सकते हैं कि कब ये हुआ था एग्ज़ाम, इक्कीस आठ दो हज़ार सोलह का ये पेपर है। इसके क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और इसके बाद JSSC CGL का एग्ज़ाम हुआ ही नहीं था, जो अट्ठाईस को हुआ था, आठ साल बाद, लेकिन आठ घंटों में ही पता लग गया कि पेपर लीक हो गया था। तो चलो देख लेते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस आए थे और मैं कोशिश करूँगी एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों को बताने की। ओके, पहला यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से आयोग ने उस ज्ञापन को प्रस्तुत किया था जिसमें अलग झारखंड राज्य के गठन की मांग की गई थी? तो वो कौन सा आयोग था? कमीशन था, सरकारिया आयोग, एचिसन आयोग, साइमन आयोग या फिर टोटनहम आयोग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, साइमन आयोग होगा, साइमन कमीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला विश्व में अभ्रक के मुख्य स्रोतों में से एक है? तो अभ्रक नगरी के नाम से हम लोग उस जिले को जानते ही हैं, तो लेकिन आपको यहाँ पर ना ऑप्शन में दिख ही नहीं रहा होगा कोडरमा, है ना। तो क्या आंसर होगा हमारा यहाँ पर? देखो याद रखना कोडरमा सबसे पहले है। अगर ऑप्शन में कोडरमा ना रहे, गिरिडीह दिया हुआ रहे तो ये भी हमारा राइट आंसर होगा। गिरिडीह भी ना रहे, हजारीबाग रहे, तब हजारीबाग को हम लोग करेक्ट मान सकते हैं, है ना। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। पहला तो ये, और जो भी मैं ओरली बताऊंगी उसको आप नोट डाउन करेंगे या फिर याद रख सकते हैं, क्योंकि देखो अट्ठाईस तारीख वाला जो पेपर आया था उसमें से जितना भी हम लोग प्रैक्टिस सेट यहाँ पर डिस्कस किए थे उसमें से थर्टी फाइव प्लस आपका ऐसे ही बन जाता है ना। क्वेश्चन लेवल भी बहुत ईजी था उसमें तो। तो देखो इसका इम्पोर्टेंट एक दो पॉइंट जो है, झारखंड राज्य में प्रचुर मात्रा में अभ्रक पाया जाता है। अभ्रक को ही क्या कहा जाता है? इसे ही माइका कहा जाता है। और अगर आपको क्वेश्चन इस तरह से पूछे कि माइका नगरी या फिर माइका राजधानी के नाम से इनमें से कौन से ज़िले को जाना जाता है, तो वो कोडरमा जिला ऑप्शन में रहेगा, है ना। और सीक्वेंस तो मैं बता ही दी थी कि यहाँ पर कोडरमा, गिरिडीह और हजारीबाग। उसके बाद कोडरमा को भारत के अभ्रक राजधानी के नाम से जाना जाता है और झारखंड में उच्च कोटि का सफ़ेद अभ्रक पाया जाता है जिसे रूबी कहा जाता है। ये भी प्रीवियस ईयर में झारखंड का जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, रूबी कहा जाता है। और झारखंड में उत्पादित कुल अभ्रक का नाइन्टी परसेंट जो है ना ये निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट कर दिया जाता है। और ये अभ्रक कैसा खनिज है? तो अधात्विक खनिज है। और जैसे मैं आपको बताई इसे माइका भी कहा जाता है, तो इसे नहीं भूलना है, ठीक है। और इस तरह से आप लोग को भी अगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इससे रिलेटेड पता होता है तो कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि आपका रिवीजन हो जाएगा और आपको याद भी रहेगा, है ना। नेक्स्ट है, झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से त्यौहार में लड़कियां रंगीन कागज़ से लकड़ी या फिर बांस के एक फ्रेम को सजाती हैं और आसपास की पहाड़ी या फिर नदी को भेंट दे देती है? वो कौन सा त्यौहार में ऐसा किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा इसका टूसू पर्व में किया जाता है। और ये जो टूसू पर्व है ना, पंचपरगनिया क्षेत्र में कृषि से संबंधित सबसे बड़ा ये त्यौहार है टूसू त्यौहार। और इसमें सूर्य भगवान की, सूर्य की पूजा पूजा से लेकर के ये त्यौहार संबंधित है और ये मकर संक्रांति के दिन में मनाया जाता है। नेक्स्ट है फोर नंबर क्वेश्चन, झारखंड निम्नलिखित में से कौन सा खनिज का एकमात्र उत्पादक है? तो जहाँ भी आपको प्राइम कोकिंग कोल दिखे तो वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो एकमात्र वो कौन सा खनिज एकमात्र उत्पादक है? तो ये प्राइम कोकिंग कोल। और देखो प्राइम कोकिंग कोल जो है ना, झारखंड एकमात्र उत्पादक राज्य तो है ही, लेकिन ये विश्व का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। और कौन से क्षेत्र में इसका उत्पादन प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा किया जाता है? तो ये झरिया क्षेत्र में किया जाता है। ये कहाँ पर है? तो ये धनबाद जिले में स्थित है, ठीक है। और जैसे ऑप्शन में आप यहाँ पर देख रहे हैं कि लौह अयस्क, अगर पूछा जाएगा ये कौन से ज़िले में सर्वाधिक पाया जाता है तो सिंहभूम वाले क्षेत्र में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और इसका ही लौह अयस्क जो आयरन ओर है, इसका विस्तार उड़ीसा के मयूरभंज और क्योंझर तक भी फैला हुआ है, ठीक है। और इससे रिलेटेड और क्या हो सकता है? और झारखंड में सर्वाधिक हेमेटाइट लौह अयस्क वाला जिला पूछेगा तो ये वेस्ट सिंहभूम हो जाएगा। नेक्स्ट है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि बॉक्साइट जो है ये कौन से साइड में पाया जाता है? तो झारखंड के लोहरदगा, गुमला, लातेहार, गोड्डा और साहेबगंज जिले में पाया जाता है ना। और बॉक्साइट से ही क्या निकाला जाता है? तो एल्युमिनियम निकाला जाता है। तांबा की अगर हम बात करें, तांबा कौन से ज़िले में सर्वाधिक पाया जाता है? तो पूर्वी सिंहभूम क्षेत्र में पाया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन अपने शुरुआती चरण में कुरुख धर्म के नाम से जाना गया था? यथा शब्द कुरुख या उरांव का मूल धर्म है। कुड़ुक है ना, कुड़ुक रहेगा या फिर कुरुक रहेगा। तो शुरुआती चरण में कुड़ुक धर्म के नाम से जाना गया था, वो कौन सा आंदोलन?
क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, ताना भगत आंदोलन होगा। और ताना भगत आंदोलन हुआ कब था? तो 1914 में। किसके नेतृत्व में? तो जतरा भगत या जतरा उरांव के नेतृत्व में ये गुमला जिले में हुआ था, है ना। और इस आंदोलन का, हाँ, जो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये आंदोलन का शुरुआती चरण में कुड़ुख धर्म के नाम से जाना गया था। और खरवार आंदोलन कब हुआ था? तो 1874 में भागीरथ मांझी के नेतृत्व में हुआ था। उलगुलान विद्रोह या फिर बिरसा मुंडा विद्रोह, बिरसा आंदोलन ये कब हुआ था? तो 1895 टू 1900 के बीच में ये विद्रोह हुआ था। उसके बाद आता है ये तमाड़ विद्रोह। तो तमाड़ विद्रोह ना अलग अलग चरणों में ये हुआ था, जैसे कि ये देखने को मिलेगा 1782 में भी और 1821 में भी, और ये अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नेता के नेतृत्व में तमाड़ विद्रोह किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ताना भगत आंदोलन। नेक्स्ट है, झारखंड का धोकरा निम्नलिखित में से किस शिल्पकला से संबंधित है? धोकरा या फिर आपको ये ढोकरा देखने को मिलेगा या फिर डोकरा देखने को मिलेगा, ये सेम ही चीज़ है ना, टाइपिंग में थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है। तो सिक्स का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन सी, धातु। इसे धातु शिल्प कला भी कहा जाता है। किसे? तो ये ढोकरा या फिर यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं धोकरा लिखा हुआ है। और इस कला का संबंध कौन से जाति से है? तो ये मलेर जाति से इसका संबंध है। ओके, किसका? तो ये जो धोकरा शिल्प कला है इसका। नेक्स्ट है, झारखंड पंचायती राज राज अधिनियम 2001 को पंचायत राज में महिलाओं के लिए आरक्षण की कितनी प्रतिशत प्रदान करने के लिए संशोधित किया गया था? यानी कि कितने प्रतिशत सीट शायद इनको प्रदान करने के लिए संशोधित किया था? तो ये फिफ्टी परसेंट होगा। और जो प्रैक्टिस सेशन हम लोग किए थे, शायद फिफ्टी वन प्रैक्टिस सेट्स को हम लोग डिस्कस किए, उसमें ये कई बार रिपीट हुआ है। तो आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, चैनल पर विजिट करते रहिएगा तो आपको एक एक करके मिल जाएगा। नेक्स्ट है, Tata iron and steel company के संस्थापक कौन है? जब भी आपको संस्थापक पूछे ना तो आपको करेक्ट आंसर करना है जमशेदजी टाटा जो है ना, इसके वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं। ओके, और इसका पूरा नाम है जमशेदजी नौसेरवानजी टाटा, इसका वास्तविक संस्थापक इनको माना जाता है। स्थापना हुई थी 1907 में, 1907 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? तो मुंबई में इसका हेडक्वार्टर्स है। और भारत का पहला और सबसे बड़ा लौह और इस्पात संयंत्र कौन सा है? तो यही टिस्को है। और पूर्वी सिंहभूम जिले में ये स्थित है, स्वर्णरेखा और खरकई नदी के संगम जहाँ पर हुआ है उसके निकट में।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन बिरसा मुंडा के संबंध में गलत है? गलत वाला हमें यहाँ पर बताना है। बिरसा मुंडा ने सोनोत संथाल समाज की स्थापना की थी, यही गलत है यहाँ पर। नेक्स्ट ऑप्शंस को भी रीड कर लेते हैं। उन्होंने वन और भूमि पर आदिवासी प्राकृतिक अधिकार के लिए लड़ाई लड़ी, ये करेक्ट है। वे ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा पकड़े गए पकड़े गए और जेल में उनकी मृत्यु हो गई थी। हैजा से इनकी मृत्यु हुई थी। उन्होंने जमींदारों और साहूकारों द्वारा मूल निवासियों के शोषण के खिलाफ प्रारंभिक बगावत में से सबसे महत्वपूर्ण बगावत का नेतृत्व किया था। तो बी सी डी ये करेक्ट है और इन्होंने सोनोत संथाल समाज की स्थापना नहीं की थी। और बिरसा मुंडा ने ना एक नए पंथ की शुरुआत की थी जिसका नाम था बिरसाइत, यहाँ पर बिरसाइत पंथ उस पंथ का नाम था। और इनसे रिलेटेड तो आप एक्स्ट्रा फैक्ट जानते ही हैं। और बिरसा मुंडा से संबंधित एक एमसीक्यू और वन लाइनर फॉर्म में क्लास कराई हूँ, तो उसको आप लोग ज़रूर से देखिएगा। नेक्स्ट है, झारखंड में सीएसआर लागू करना मुश्किल है, निम्न में से कौन सी उन समस्याओं में से एक नहीं है? टेन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, कृषि भूमि की प्रचुर मात्रा में उपलब्धता। तो ऐसे क्वेश्चंस थोड़ा सा फर्स्ट टाइम पढ़ने से याद नहीं हो पाता है, लेकिन प्रैक्टिस बार बार करने से वो याद हो जाता है ना। हमारी धरोहर योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उस टाइम में ये योजना चल रहा था, शायद नया नया आया होगा या फिर अभी है। तो हमारी योजना जो सॉरी हमारी धरोहर योजना जो है ना, इसका उद्देश्य क्या था कि भारतीय संस्कृति की समग्र अवधारणा के तहत भारत में अल्पसंख्यक समुदाय की समृद्धि विरासत को संरक्षित करना ही इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। इसके अलावा यहाँ पर मैं कुछ स्कीम्स बताऊंगी, योजनाओं का नाम बताऊंगी, उससे रिलेटेड आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा कि उसकी शुरुआत कब की गई थी। फर्स्ट पॉइंट में लिखो कि गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के बारे में आप पढ़ेंगे, उसकी शुरुआत कब की गई थी। और सेकंड में आपको पढ़ना है साइकिल वितरण योजना, ये पूछा भी गया है एक बार प्रीवियस वाला एग्जाम हुआ था, मतलब सीजीएल नहीं, जैसे सीजीएल नहीं, अदर जो एग्जाम हुआ था उसमें। नेक्स्ट थर्ड नंबर में है पे एंड प्ले योजना के बारे में पढ़ेंगे, मुख्यमंत्री लक्ष्मी लाड मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना के बारे में पढ़ेंगे, सोना सोबरन धोती साड़ी वितरण योजना के बारे में पढ़ेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं जो इससे रिलेटेड आपको पढ़ना होगा, है ना। खुद से आप सर्च करेंगे, पढ़ेंगे। और ये जो सोना सोबरन धोती साड़ी वितरण योजना, ये अट्ठाईस तारीख वाला एग्जाम में पूछा गया था, तो हो सकता है। और एक है सावित्री बाई फूले कुछ ऐसे करके है, तो मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन वो वाला आप पढ़ लीजिएगा जिसमें स्टूडेंट को आगे की पढ़ाई के लिए वहाँ पर कुछ राशि उनको दिया जाता है। तो ये सब जो मुख्य प्रमुख योजनाएं हैं इसको आप ज़रूर पढ़ ली पढ़ लेंगे, है ना। नेक्स्ट है ट्वेल्व नंबर, तो हाँ, वो जो योजना है ना सावित्रीबाई फूले किशोरी समृद्धि योजना है, उसके अलावा तेजस्विनी योजना से रिलेटेड कुछ कुछ पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जिले में तांबा अयस्क का समृद्ध भंडार है? ट्वेल्व का राइट आंसर होगा यहाँ पर क्या होगा बताइए, अभी तो मैं आपको बताई थी ना ऑलरेडी। करेक्ट आंसर होगा ये पूर्वी सिंहभूम में। फुलडुंगरी निम्नलिखित में से किस शहर के निकट में स्थित है? तो फुलडुंगरी जो है ये स्थित है कहाँ पर? घाटशिला शहर के सामने। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नदी से एक ना एक क्वेश्चन आपको पूछेगा ही, अगर सीजीएल लेवल के अगर क्वेश्चन वो बना रहा है तो, लेकिन 28 तारीख वाला क्वेश्चन पेपर को देख करके ये नहीं लगा कि वो सीजीएल एक ऑफिसर लेवल वाले क्वेश्चन था, क्वेश्चंस थे। तो नदी से, जलप्रपात से, बांध, डैम जो भी है उससे, उद्योग, ये सबसे आप लोग एक एक क्वेश्चन आएगा ही, तो ये सब टॉपिक जो है पढ़ ही लीजिएगा। मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? नदी से रिलेटेड भी अलग से क्लास कराया गया था। करेक्ट आंसर होगा ये त्रिकुट पहाड़ी से निकलती है। त्रिकुट पहाड़ी कहाँ पर है? तो ये देवघर में ये स्थित है। और इसका मुहाना, ये जो मयूराक्षी नदी है इसका मुहाना कहाँ पर है? तो ये हुगली नदी में है, है ना। और ये वेस्ट बंगाल में पड़ता है। और इसकी टोटल लेंथ अगर हम बात करें तो 250 किलोमीटर है। इसकी कुछ प्रमुख सहायक नदियां हैं जिसको धोवाई, टिपरा, भामरी, पुसरो, दुमका, सॉरी हाँ ये कहा जाता है। और इसका प्रवाह क्षेत्र जो है दुमका, साहिबगंज, देवघर, गोड्डा है। इसके अलावा मयूराक्षी नदी का उपनाम क्या है? तो इसे मोर नदी के नाम से जाना जाता है और मोतिहारी भी इसे कहा जाता है, है ना। और ये झारखंड की एकमात्र नौगम्य नदी है, एकमात्र ऐसी नदी जहाँ पर नाव चलता है, तो नौगम्य नदी है। और इस नदी के तट पर हिजला मेला का आयोजन किया जाता है। और ये मयूराक्षी नदी पर ही एक बांध का निर्माण किया गया है। कनाडा की सहायता से इस बांध का निर्माण कराया गया है, इसीलिए इसे कनाडा बांध या फिर कनाडा डैम के नाम से भी जाना जाता है। और यही कनाडा डैम जो है इसी का दूसरा नाम है मसानजोर बांध। ये मसानजोर नामक स्थान पर स्थित होने बनाए जाने के कारण मसानजोर बांध के नाम से जाना जाता है। और ये कनाडा बांध को ही प्रथम पंचवर्षीय योजना के दौरान बनाया गया था। और पंचवर्षीय योजना को भी आप लोग थोड़ा-थोड़ा पढ़ लीजिएगा कि मतलब जो प्रमुख है उसी को पढ़ना है। फिफ्टीन का फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, राज्य में पत्तों की प्लेटों को बढ़ावा देने के लिए निम्न में से किस सामग्री से बनी प्लेटों की बिक्री को झारखंड सरकार ने प्रतिबंधित किया? प्रतिबंधित यानी कि रोक लगाया, वो थर्मोकोल होगा।
बिरसा के नेतृत्व में शुरू उलगुलान का क्या मतलब है? उलगुलान का मतलब होता है बदलाव या फिर विद्रोह होना, है ना। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर। और कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि उलगुलान विद्रोह कब से कब तक चला था और इसके नेतृत्वकर्ता कौन है। झारखंड में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस कहाँ पर स्थित है? तो झारखंड में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस ये धनबाद में स्थित है और इसकी स्थापना की गई थी 1926 में। क्वेश्चन नंबर 18 है, कौन सा शहर भारत के माइका राजधानी के रूप में जाना जाता है? इससे रिलेटेड हम लोगों ने डिटेल में बात करी है आगे, तो ये कोडरमा जिला को माइका राजधानी के नाम से जाना जाता है। निम्न में से कौन सा एक तिलका मांझी के संदर्भ में गलत है? तिलका मांझी से रिलेटेड आपको अगर पता होगा तो यहाँ पर इजीली छांट पाएंगे, एलिमिनेट कर पाएंगे कि कौन सा गलत दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 19 है, तो तिलका मांझी ने 1780 और 85 में आदिवासी विद्रोह का नेतृत्व किया और ब्रिटिश सेना के प्रमुख घा-, को घायल करने में कामयाब हुए, जो इन्होंने क्लाइवलैंड को तीर मारकर उनकी हत्या कर दी थी। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर राइट है। तिलका मांझी को भागलपुर में मृत्यु के लिए फांसी पर लट-, लटका दिया गया था, तो ये भी करेक्ट है क्योंकि बरगद के पेड़ पर इन्हें फांसी पर लटकाया गया था। तिलका मांझी ने रामगढ़ की पहाड़ियों में गुरिल्ला युद्ध का नेतृत्व किया था और उन्नीस सौ इक्यानवे में भागलपुर विश्वविद्यालय को तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के रूप में पुनः नामकरण किया था। ऑप्शन डी करेक्ट है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी वाला जो स्टेटमेंट है ये तिलका मांझी से रिलेटेड नहीं है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। और तिलका मांझी को ही ना जाबरा पहाड़िया के नाम से जाना जाता है और इन्हें आदि विद्रोही भी कहा जाता है, तो इतना आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक धनुर्धर झारखंड से नहीं है? तो इसमें अगर आपको सबका नाम पता है तो अच्छा है, क्योंकि इसमें ऑप्शन हम लोग आंसर कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि कौन से जो है वो तीरंदाज से किनका संबंध नहीं है। तो दीपिका कुमारी का भी है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है और Important है हमारे लिए। रीना कुमारी का भी है, आशा रानी होरो का भी संबंध किससे है, ये भी धनुर्धर हैं, और सीमा वर्मा। तो ये चारों का संबंध जो है ना तीरंदाजी से है। तो ऐसे में हम लोग कैसे कोई, अ, मतलब करेक्ट आंसर करेंगे, तो इसमें शायद आपको नंबर मिल जाता है ना। नेक्स्ट है, मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी है? तो जगदीश त्रिगुणायत ने मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक को लिखी है। वो इकलौते भारतीय खिलाड़ी कौन है जिनका नाम 2015 में जारी की गई फोर्ब्स पत्रिका के विश्व में 100 सबसे ज़्यादा वेतन पाने वाले खिलाड़ियों में शामिल है? तो वो कौन है?
राइट आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी। और इससे रिलेटेड जो है ना एक क्वेश्चन पूछा था अट्ठाईस तारीख वाला एग्जाम में, इनसे रिलेटेड देख लेते हैं। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, कब हुआ था? तो सात जुलाई इनका जन्म 1981 में हुआ था। और महेंद्र सिंह धोनी को राजीव गांधी खेल रत्न से कब? तो 2007 और 8 में इनको सम्मानित किया गया था। इसके अलावा पद्मश्री और पद्मश्री से 2009 में इनको सम्मानित किया गया था और 2018 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया था। तो ये वाला क्वेश्चन पूछा था। और महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारतीय टीम कब 2011 में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतने में सफल रही। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23 नंबर, बिरसा मुंडा और किस नाम से जाने जाते थे? तो इन्हें धरती आबा के नाम से भी जाना जाता था बिरसा मुंडा को। और ये क्या उलगुलान जो आंदोलन चल रहा था उसके नेतृत्व करता थे बिरसा मुंडा। इनका जन्म खूंटी जिले के उलीहातू गांव में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मुख्यमंत्री लाडली योजना एम एल एल वाई के संदर्भ में गलत है? गलत कौन सा है? राइट आंसर इस क्वेश्चन का होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है, लाभार्थी परिवार के केवल दो बच्चे होने चाहिए, ये वाला तो करेक्ट है। लड़की को 18 वर्ष की होने से पहले विवाह नहीं करनी चाहिए, ये भी करेक्ट है। स्कूल में पास होकर निकलने तक उसे पढ़ाई में विराम नहीं लेना है, लेना चाहिए। और योजना की संपूर्णता पर लड़की के 22 वर्ष की उम्र में वह 2.05 लाख प्राप्त करने की हकदार है। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये करेक्ट है। अब हम लोग थोड़ा सा इसको देख लेते हैं कि मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना जो है इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो 15 नवंबर 2011 में इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री सम्मेद शिखर को और कौन से रूप में भी जाना जाता है? तो ये पारसनाथ पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। और इससे रिलेटेड आपको जो भी फैक्ट पता है वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। बसंत पंचमी का त्यौहार किस मौसम के आगमन का अग्रदूत है? किस मौसम के आगमन का अग्रदूत माना जाता है? तो ये बसंत ऋतु। जादूगोड़ा यूरेनियम खदान झारखंड की निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो ये कौन से जिले में स्थित है जादूगोड़ा? ये पूर्वी सिंहभूम में स्थित है और ये फेमस है यूरेनियम के लिए। 28 नंबर क्वेश्चन है, झारखंड की प्रसिद्ध छठ पूजा किस देवता की आराधना करने के लिए की जाती है? तो ये सूर्य देवता की आराधना के लिए की जाती है। झारखंड की पहली राजभाषा कौन सी है? तो ये हिंदी जो है ना पहली राजभाषा है। Next question, Ranchi municipal corporation RMC ने किस बैंक की मदद से कर आयोजित करने के लिए ऑनलाइन कर भुगतान प्रणाली उद्घाटित किया है?
तो क्वेश्चन नंबर थर्टी है, इसका राइट आंसर होगा एक्सिस बैंक। एक फरवरी 2016 की स्थिति के अनुसार झारखंड के खेल एवं युवा मामलों के मंत्री कौन थे? तो ये उस टाइम का पेपर है, इसलिए ऐसे पूछा था। तो उसके अनुसार जो आंसर है श्री अमर कुमार बावरी हो जाएगा। और प्रेजेंट में आप लोग खेल एवं युवा मामलों के मंत्री कौन है, इसका सर्च करके गूगल से सर्च कीजिए या फिर बुक से देख करके बताओ, लेकिन आप एक बार लिखो तो याद रहेगा। कमेंट सेक्शन में लिख देना या फिर अपना जो भी नोटबुक है वहाँ भी आप लिख सकते हैं। निम्न में से कौन सा झारखंड के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री के संदर्भ में गलत है? गलत कौन सा है? ऑप्शन डी है, वे सिर्फ तीन बार विधानसभा के सदस्य रह चुके हैं, ये वाला गलत है। और बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व वाली राज्य सरकार में पहली बार एक कैबिनेट मंत्री पद पोर्टफोलियो मिला था। उन्हें 1975 के आपातकाल के दौरान गिरफ्तार किया गया था। वे झारखंड के दसवें मुख्यमंत्री रहे थे। नेक्स्ट है, और गैर आदिवासी मुख्यमंत्री का नाम आप बताएंगे। निम्न में से कौन खरवार विद्रोह के ने, विद्रोह के नेताओं में से हैं? इनमें से कौन है? करेक्ट आंसर होगा भागीरथ मांझी। और खरवार आंदोलन हुआ कब था विद्रोह? तो ये अठारह सौ चौहत्तर में। अगला हमारा प्रश्न है, पुस्तक मरंग गोड़ा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? थर्टी फोर का करेक्ट आंसर होगा ये महुआ मांझी मांझी। और थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस सेवा को ए डब्ल्यू सी एस में प्रदत्त नहीं किया जाता है? राइट आंसर होगा जिला स्तरीय खेल प्रतियोगिता। भारत में राज्यों का गठन के संबंध में झारखंड का स्थान क्या है? तो ये ट्वेंटी एट पोजीशन है। संगीत के निम्न में से कौन सा फागुन के महीने में गाया जाता है? तो ये नाम से ही आंसर आपको पता लग जाएगा, ये फगवा। और पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल में दे दूंगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पर आंसर की के साथ मैं आपको ये दे दूंगी। बीच में ऐसे इसलिए दिया हुआ है क्योंकि वहाँ पर कौन तीरंदाज नहीं है बोला गया था, धनुर्धर नहीं है, लेकिन वो चारों ही धनुर्धर थे। तो आप यहाँ पर थर्टी सेवन ही क्वेश्चंस थे, इसमें से कितने क्वेश्चंस का आंसर करेक्ट हुआ कमेंट सेक्शन में बताइएगा अपना स्कोर। और चार तारीख वाले परेशान हो रहे हैं तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ये आज या फिर कल पता लग ही जाएगा कि एग्ज़ाम होगी या फिर नहीं होगी। ओके, आपकी क्या राय है ये आप कमेंट करके बताएंगे अपना अपना ओपिनियन।